आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे CASH FLOW STATEMENTS में जो हम लोग operating activity, financing activity and investing activity तीनों ही पढ़ चुके हैं। ठीक है, एटलीस्ट हम लोग अब लास्ट में देखने जा रहे हैं, एकदम चैप्टर का एंड चल रहा है ये। ठीक है, तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। ठीक है, इस वीडियो का क्या आगे की वीडियो को भी ध्यान से देखिएगा। तो इलस्ट्रेशन हमारा 47 है, इसको देखते हैं। Prepare CASH FLOW STATEMENT from the balance sheet of Lever Limited as at thirty first March 2019। ठीक है, तो इसमें हम लोगों को क्या क्या दिया गया है, शेयर कैपिटल दी है, रिजर्व्स एंड सरप्लस दिया है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स दी है, ट्रेड पेबल दिया है। ये हो गया हमारा लाइबिलिटी में। ठीक, उसके बाद आगे देखते हैं इसी में नॉन करंट एसेट्स दी में दिया है, फिक्स एसेट्स, टेंजेबल एसेट्स दी हुई है हमें, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट दिया हुआ है, फिर करंट इन्वेस्टमेंट दिया है, marketable securities, inventories, trade receivables and cash and cash equivalents. ठीक है, ये सब हमें दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे एक नोट टू अकाउंट भी बना हुआ है। नोट टू अकाउंट में हमें दिया है रिजर्व्स एंड सरप्लस में surplus, balance and statement of profit and loss, ये हम लोग को दिया हुआ है क्वेश्चन में। आगे देखते हैं इसी में ध्यान दीजिएगा, ये जो इलस्ट्रेशन 47 हम लोग देख रहे हैं, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में 2014 में सीबीएसई ने ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम्स में पूछा हुआ है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। आगे बढ़ते हैं इसमें, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों को क्या निकालना है, CASH FLOW from operating activity. ठीक है, तो इससे पहले हम लोगों ने फॉर्मेट देखा था जिसमें तीनों तरीके की एक्टिविटी से कैश फ्लो निकालते हैं हम लोग। ठीक, तो उसको याद रखिएगा। ठीक, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं CASH FLOW from operating activity. इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, net profit for the year. ठीक है, क्लोजिंग सरप्लस जो दिया हुआ है हमें वो आ गया यहाँ पे, लेस कर दिया ओपनिंग सरप्लस। ठीक है, उससे हमें क्या मिल जाएगा, operating profit before working capital changes. ठीक है, ये हम लोगों को मिल गया। कैसे, क्लोजिंग सरप्लस में से ओपनिंग सरप्लस को हमने माइनस कर दिया। ठीक, अब इसमें क्या करेंगे, इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटीज जो है, ठीक है, उसको ऐड कर लेंगे और डिक्रीज इन करंट एसेट्स को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो यहाँ पे केवल हमें इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी दिया हुआ है। ठीक है, तो कितना दिया हुआ है इंक्रीज, 48,000। ठीक, ट्रेड पेबल जो है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, लेस कर देंगे इंक्रीज इन करेंट एसेट्स, ठीक है। तो लेस कर दिए, इन्वेंट्रीज हमारी इंक्रीज हो रही है कितनी, eighty three thousand, trade receivable हमारा इंक्रीज हो रहा है कितना, twenty two thousand five hundred. इसको ऐड करके लिया और लेस करके हमें आंसर मिल गया cash flow from operating activity, ठीक है। नेक्स्ट निकाला हम लोगों ने cash flow from investing activity. Cash flow from investing activity कैसे निकाला हम लोगों ने, सिंपल है, परचेज ऑफ टेंजिबल एसेट्स, ठीक है। टेंजिबल एसेट्स परचेज करने मीन्स हमारी जो टेंजिबल एसेट्स है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, ठीक है। तो इसलिए जो एक्सेस आ रहा है वो हमारा क्या है, परचेज किया हमने फोर्टी टू थाउजेंड, ब्रैकेट में जाएगा मीन्स माइनस में जाएगा, ये परचेज माइनस में नहीं जाएगा, ब्रैकेट में अगर किया इसका मतलब हमने एक्सपेंस किया है, ठीक है। Purchase of non current investments, ये भी ब्रैकेट में जाएगा, इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे आ गया cash used in investing activity. Clear है, यहाँ पे हमें सिंपल सा सीधा साधा दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक, जैसा कि हम लोगों ने देखा क्वेश्चन। अब ये हमारा निकल आया cash flow from investing activity. अब निकालेंगे cash flow from financing activity. Simple है, proceeds from issue of share, हमने एक्सेस शेयर है हमारे पास, ठीक है, क्लोजिंग में एक्सेस शेयर है, तो इसका मतलब जितना एक्सेस है उसको हमने क्या किया, परचेज किया, सॉरी सेल इशू किया शेयर हमने, ठीक है। तो सिंपल है, proceeds from issue of share कितना आया हमारे पास, eight thousand, sorry thirty thousand. तो ये जो थर्टी थाउजेंड आया हमारा, ये क्या हो गया हमें, cash flow from financing activity, ठीक है। और कुछ नहीं था इसमें, सिंपल और सिंपल जो एक्सेस शेयर्स थे जो इशू किए थे, तो जो प्रोसीड्स मिली वही हमारा cash flow from financing activity हो गया, ठीक। अब डी जो आया था उसमें क्या करेंगे, net increase in cash and cash equivalents, ठीक है। तो ये जो हमने cash flow from operating activity निकाला, cash flow from investing activity निकाला and cash flow from financing activity निकाला, इन तीनों को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो जो आएगा वो क्या होगा हमारा, net increase in cash and cash equivalents, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, जो हमने निकाला सबसे पहले, ये जो फिफ्टी थाउजेंड आया फाइव हंड्रेड, ठीक है, इसमें क्या करेंगे, सेवेंटी थाउजेंड ऐड करेंगे, फिर थर्टी थाउजेंड ऐड करेंगे, ठीक है। तो जो आएगा वो क्या आएगा, अब फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, सेवेंटी थाउजेंड माइनस में, ठीक है, जितना आया माइनस में जितना बचेगा, तो सेवेंटी टू थाउजेंड में से fifty thousand five hundred less किया, कितना बचा हमारे पास, एटीन थाउज़ेंड समथिंग बचा, ठीक है। उसके बाद थर्टी थाउज़ेंड है हमारा, ठीक। अब जितना जो ज़्यादा है वो क्या निकल के आ गया हमारा, ठीक है, वो आ गया यहाँ पे। उसके बाद क्या करेंगे, ऐड कर देंगे इसमें opening cash and cash equivalents, ठीक है। तो जो भी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स है हमारे पास, ओपनिंग बैलेंस उसका, उसको ऐड कर लेंगे। तो अब कितना हुआ उसमें, तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स देखिए हमने इस तरीके से निकाला, current investment plus cash and cash equivalents, ठीक है। तो करंट इन्वेस्टमेंट हमारा क्या है यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस में, ठीक है, ये आ गया हमारा, और क्लोजिंग बैलेंस में ये आ गया हमारा, ठीक है। तो यहाँ क्या किया हम लोगों ने, ओपनिंग निकालना है हमें, तो ओपनिंग रख दिया यहाँ पे, ठीक है। करंट इन्वेस्टमेंट हमारा सिक्सटी थाउजेंड का था और cash and cash equivalent nine thousand five hundred के थे, तो इनको ऐड करके यहाँ पे दिखा दिया हमने। और क्लोजिंग कितना था लास्ट में, सेवेंटी एट था, क्लियर है। तो ये भी आ गया हमारे पास, ये सब हमें दिया है, तो ये हमारा बन गया CASH FLOW STATEMENT, ठीक है। अगर केवल आपको बोले कि CASH FLOW STATEMENT बनाना है, तो जो CASH FLOW STATEMENT बनेगा वो इस फॉर्मेट पर ही बनेगा जो फॉर्मेट हमने लास्ट पढ़ा था, ये जो फॉर्मेट आपके सामने है, ठीक है। अगर आपसे बोले केवल CASH FLOW STATEMENT बनाना है, ठीक है, तो CASH FLOW STATEMENT इस तरीके से ही बनेगा। और अगर आपसे बोलता है cash flow from operating activity, cash flow from investing activity या cash flow from financing activity, अलग-अलग क्वेश्चन में पूछ रहा है, ठीक है, तो अगर स्पेसिफाई किया है कि आपको ये निकालना है, इस एक्टिविटी से निकालना है, तो आप ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग या फाइनेंसिंग एक्टिविटी का जि-, जिसका बोला गया उसका आप निकालेंगे। और इनकेस अगर बोलते CASH FLOW STATEMENT निकालना है, तो स्टेटमेंट मतलब हो गया आपका बैलेंस शीट, ठीक है, कैश फ्लो की। तो स्टेटमेंट, स्टेटमेंट में आपको तीनों तरीके से आपको, जैसे आपने ऑपरेटिंग का निकाला, ठीक है, इन्वेस्टिंग का निकाला, फाइनेंसिंग का निकाला, ठीक है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का ओपनिंग भी रखा है यहाँ पे और क्लोजिंग भी रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या बनेगा, ये हमारा स्टेटमेंट बनेगा, ठीक है, क्लियर है आपको। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में 2014 में पूछा गया था बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। अब आगे एक एग्जाम्पल और देखते हैं इसी में। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल जो हम लोग देखने जा रहे हैं वो है हमारा इलस्ट्रेशन 50, ठीक है। अब इलस्ट्रेशन 50 में हमें क्या दिया हुआ है इसको देखते हैं हम लोग, ठीक। तो सबसे पहले हमें बोला गया है कि जो बैलेंस शीट हमें दी गई है, ठीक है, अब इस बैलेंस शीट में हमें क्या-क्या दिया गया है, स्टेटमेंट निकालना है कि ठीक, तो हमें शेयर कैपिटल दिया, रिजर्व्स एंड सरप्लस दिया है, लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स दी है, ट्रेड पेबल दिया है, ठीक है, टेंजिबल एसेट्स दिया है, इन्वेंट्री दिया है, trade receivable, cash and cash equivalency हमें दिया हुआ है। साथ ही साथ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी हमें यहाँ पे दी हुई है। ठीक है, तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखते हैं क्या है। During the year a piece of machinery of book value rupees eighty thousand was sold for sixty five thousand. Depreciation provided on tangible assets during the year amounted to rupees two lakhs. ठीक है, प्रिपेयर CASH FLOW STATEMENT। अब इसमें क्या करेंगे हम लोग, सिंपल है, ये क्वेश्चन भी लास्ट क्वेश्चन के तरीके ही दिल्ली 2013 में पूछा जा चुका है। ठीक है, बोर्ड्स में जो CBSE और ट्वेल्थ बोर्ड है उसमें पूछा जा चुका है। तो चलिए सबसे पहले स्टेटमेंट बनाना है, तो जाहिर सी बात है तीनों तरीके की एक्टिविटीज़ को हम लोग यूज़ करेंगे यहाँ पे। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो चलिए हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सिंपल है, CASH FLOW STATEMENT के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, cash flow from operating activity निकालना है। इसके लिए हमें सरप्लस चाहिए। ठीक है, तो सरप्लस यहाँ पे आ गया क्लोजिंग बैलेंस, उसमें से ओपनिंग बैलेंस लेस कर दिया हम लोगों ने, तो जो बचा हमारा क्या बचा, net profit before tax and extraordinary item. ठीक, अब इसमें non cash and non operating items को ऐड कर दिया हमने, जिसमें डेप्रिसिएशन आ गया हमारा, ठीक है, loss on sale of tangible assets आ गया, इनको ऐड कर दिया, तो जो टोटल बना हमारा वो आ गया थ्री लाख फाइव थाउजेंड, जो कि हमारा operating, operating profit before working capital change आ गया। ठीक है, नेक्स्ट हम पहुँचते हैं इसी में, फिर ऐड करेंगे decrease in current assets and increase in current liability. ठीक, तो इसमें क्या है, ट्रेड पेबल है, ट्रेड रिसीवेबल है, दोनों तरीके से ही है, इसको ऐड करके यहाँ पे लिख दिया। लेस करेंगे इंक्रीज इन करंट एसेट्स और decrease in current liability, sorry current liability. ठीक है, तो इन्वेंट्रीज है केवल यहाँ पे, उसको लेस कर दिया हमने, जो बचा हमारे पास वो क्या बचा, cash flow from operating activity बचा। ठीक है, अब आगे देखते हैं इसी में, आगे नेक्स्ट हम लोग को निकालना है cash flow from investing activity. इसके लिए क्या किया हमने, परचेज ऑफ टेंजिबल एसेट्स। अब ये जो परचेज है ये कैसे निकाला है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टेंजिबल एसेट अकाउंट बनाया। सिंपल है, जो बैलेंस ओपनिंग बैलेंस दिया गया उसको ब्रॉट डाउन किया हम लोगों ने, क्लोजिंग बैलेंस जो दिया गया उसको कैरी डाउन किया। ठीक है, उसके बाद हमें डेप्रिसिएशन दिया गया है, जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन में था कि दो लाख रुपए हमने डेप्रिसिएशन लगाया प्लस जो सेल किया है, कितने पे सेल किया है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड पे सेल किया है। अब क्योंकि जो मशीन की वैल्यू थी वो एटी थाउजेंड थी, उसको हमने सिक्सटी फाइव थाउजेंड पे सेल किया है, तो जो हमारा लॉस है वो कितना है हमारा फिफ्टीन थाउजेंड के लॉस पे हमने सेल किया, ठीक। तो और उसके बाद क्या करेंगे, इन सबको लिखने के बाद बैलेंसिंग करेंगे। बैलेंसिंग करने के बाद हमें क्या मिल जाएगा, जो बैलेंसिंग फिगर होगा कितना होगा, वो ये होगा जिसको हम लोग परचेज में डालेंगे। तो ये जो परचेज ऑफ टेंजिबल एसेट्स है हमारी वो ये आ गई, ठीक है। उसके बाद proceeds from sale of tangible asset कितना हमें मिल रहा है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड मिल रहा है, ठीक है। तो जो अमाउंट आएगा वो आ जाएगा यहाँ पे cash used in investing activity, ठीक है। नेक्स्ट आ गया हम लोग cash flow from financing activity, cash proceeds from issue of share, जो शेयर हम लोगों ने इशू किए, ठीक है, एक लाख इशू किए, यहाँ पे आ गया। Cash proceeds from long term borrowings, ठीक है, जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग थी कितनी एक्सेस हो रही है हमारी, एक्सीड हो रही है, वन लाख एक्सीड हो रही है। तो cash flow from financing activity कितना आ गया हमारे पास, दो लाख। नेक्स्ट आ गया increase in sorry net decrease in cash and cash equivalents A B C, ठीक है। अब कितना डिक्रीज हो रहा है हमारे पास कैश, ठीक है, वो हमने टोटल करके निकाल लिया यहाँ पे, ठीक, जिसमें आपका थ्री लाख एट थाउजेंड जो हम लोगों ने ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कैश फ्लो निकाला था, ठीक है। उसके बाद कैश यूज्ड हुआ पाँच लाख पंद्रह हज़ार, उसके बाद दो लाख इधर आया, तो जो एक्सेस बच रहा है हमारे पास, ठीक है, वो कितना बच रहा है हमारे पास, सात हज़ार, ठीक है, मतलब कैश यूज हुआ है ब्रैकेट में, मतलब कैश यूज्ड इन, ठीक है, एक्टिविटी। अब इसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का ओपनिंग बैलेंस, जो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स दिया उसका opening balance thirty five thousand हमें दिया गया था, वो हमने यहाँ पे कर दिया। उसके बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का क्लोजिंग बैलेंस पूछा गया, वो भी हमें दिया गया है, वो भी मैंने यहाँ पे लिख लिया हम लोगों ने, ठीक। तो इस तरीके से हम लोग को ये CASH FLOW STATEMENT बनाना है। तो मेरी समझ से आपका ये चैप्टर यहीं पे कंप्लीट होता है, लेकिन आगे कुछ क्वेश्चंस हम लोग और देखेंगे इस चैप्टर में। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही।